हे एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Savi's Kitchen में। खीर तो आपने बहुत बार खाई होगी, लेकिन अगर आप इस तरह से बना करके खाएंगे तो सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर दूध लेना है। तो मैंने यहाँ पर मलाई वाला दूध लिया है, तो आप देख सकते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है पाँच किलो दूध। तो आपको जितनी बनानी हो आप उस हिसाब से यहाँ पर ले सकते हैं। तो हमें सबसे पहले इसको अच्छे से उबाल लेना है। तो देखिए एक उबाल अच्छे से आ चुका है। अब हमें यहाँ पर डालने हैं चावल। चावल को मैंने पहले से भिगो करके रख दिया था आधा घंटा पहले। तो मैंने यहाँ पर लिए हैं ढाई सौ ग्राम चावल। तो पाँच किलो दूध के हिसाब से यहाँ पर ढाई सौ ग्राम चावल काफ़ी है, ज़्यादा चावल हम यहाँ पर नहीं डालेंगे। तो देखिए मैंने इसको पहले से ही भिगो करके रखा था, अच्छे से वॉश कर लिया है। तो अब हमें यहाँ पर चावल को डाल देना है। हमारे चावल जो है बहुत ही सॉफ्ट हो गए हैं, बहुत ही जल्दी से पकेंगे। आपको यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पर पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। हमें दूध में ही चावल को अच्छे से पकाना है। इसी तरह से चावल को डालने के बाद हमें लगातार चलाते जाना है और लगभग खीर को बनने में कम से कम हमें यहाँ पर एक घंटा लग जाएगा, क्योंकि हम खीर यहाँ पर ज़्यादा बना रहे हैं। अगर आप कम क्वांटिटी में बनाएंगे तो आपकी खीर जल्दी से बन करके तैयार हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से लगातार चलाते जाएंगे और जो हमारे चावल है पक करके तैयार हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं जो हमारे चावल है बिल्कुल अच्छे से पक करके तैयार हो चुके हैं। मुझे इसे पकाते हुए एक घंटा लगभग हो चुका है। गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पर हाई रखी थी। तो चावल जब हमारे अच्छे से पक जाएंगे तब हमें यहाँ पर ऐड करने हैं ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने यहाँ पर लिए हैं पंद्रह से बीस बादाम।
आप चाहे तो बादाम को साबुत भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर बारीक टुकड़ों में कर लिया था। अब हमें यहाँ पर लेने हैं मखाने। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी मखाने डाले हैं। अगर आपको यहाँ पर जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद ना हो आप उसको यहाँ पर स्किप कर सकते हैं। दस से पंद्रह मैंने यहाँ पर काजू लिए हैं। काजू को भी इस तरह से बारीक कूट करके डाला है। एक कटोरी हम यहाँ पर डालेंगे नारियल का बुरादा। ये मैंने घर पर ही मिक्सी में पीस करके तैयार किया है। अब हमें यहाँ पर डाल देना है एक चम्मच इलायची पाउडर। इससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। सभी को डालने के बाद अच्छे से हमें इस तरह से मिक्स कर देना है और गैस की फ्लेम आप इस टाइम पर यहाँ पर बिल्कुल लो कर दें। तो देखिए अच्छे से हमें इस तरह से चला देना है। अब हमें यहाँ पर ऐड करनी है चीनी। तो चीनी हमें यहाँ पर ऐड करनी है आधा किलो, 500 ग्राम के करीब मैंने यहाँ पर चीनी डाली है। तो हमें यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है, जितनी क्वांटिटी के हमने चावल लिए थे उसी के हिसाब से हमें यहाँ पर चीनी डाल देनी है। तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम चावल लिए थे तो 500 ग्राम हम यहाँ पर चीनी को डाल देंगे और डाल करके अच्छे से हमें इसको मिक्स कर देना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर दो बार करके चीनी को डाला है।
बाकी आप यहाँ पर चीनी को डालने के बाद एक बार खीर को टेस्ट भी कर सकते हैं। अगर आपको कम या ज़्यादा लगे तो आप उसमें बाद में ऐड कर सकते हैं। तो देखिए चीनी डालने के बाद इसको दो मिनट और हमें पकाना है ताकि जो हमारी चीनी है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो देखिए हमारी जो खीर है बिल्कुल अच्छे से बन करके तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, आप इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही स्वादिष्ट खीर बन करके तैयार होगी और आप जिसको भी खिलाएंगे सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।